हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? GK2020 YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, 10 जून के इस करंट अफेयर वीडियो को आप ध्यान से देखिए और बाद में आप सोचिए कि इसी तरह का करंट अफेयर का वीडियो आपने एक साल तक के लिए देख लिया तो आपका जो सोचने का तरीका है वो पूरी तरह बदल जाएगा और आपके आने वाली एग्जामिनेशन में करंट अफेयर का एक सिंगल क्वेश्चन भी गलत नहीं हो सकता, यह हमारा वादा है। और हर वीडियो के लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। और आज के वीडियो के क्वेश्चन की PDF File नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। हाल ही में देशभक्ति गीत वंदे उत्कल जननी को किसने राज्य गीत का दर्जा दिया है? तो यहां आप पढ़ सकते हैं वंदे उत्कल जननी, यह उड़िया भाषा में लिखा है। मेरे को पढ़ना नहीं आता है, लेकिन मैं ऐसा सोच रहा हूं कि यह वंदे उत्कल जननी ही लिखा है। तो दोस्तों, वंदे उत्कल जननी गीत को राज्य गीत का दर्जा दिया है ओडिशा राज्य की सरकार ने। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी ओडिशा। तो इस घटना से जुड़े और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं, जैसा कि वंदे उत्कल जननी देशभक्ति गीत किसने लिखा है? कांत कवि लक्ष्मीकांत महापात्र ने यह वंदे उत्कल जननी देशभक्ति गीत लिखा है। और वंदे उत्कल जननी गीत की रचना कांत कवि लक्ष्मीकांत महापात्र द्वारा कब की गई थी? तो वर्ष 1910 में यह वंदे उत्कल जननी देशभक्ति गीत की रचना की गई थी। और यह गीत सर्वप्रथम कब और कहां गाया गया था? वर्ष 1912 में उत्कल सम्मेलन की बैठक में पहली बार यह गीत गाया गया था। और उत्कल सम्मेलनी स्वतंत्रता सेनानी मधुसूदन दास द्वारा स्थापित एक सामाजिक और सांस्कृतिक संगठन है। और यहाँ हम बात करते हैं जब वंदे उत्कल जननी यानी कि राज्य गीत यानी कि ओडिशा की, तो ओडिशा से जुड़े और भी क्वेश्चन हमको याद रखने हैं, जैसा कि कौन सा बंदरगाह ओडिशा राज्य का एकमात्र मुख्य बंदरगाह है? पारादीप। एशिया की सबसे बड़ी खारे पानी की झील का नाम क्या है? चिल्का, जो ओडिशा में स्थित है और इसका कैचमेंट क्षेत्र लगभग 3560 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। और जब बात करते हैं ओडिशा की, तो पहले तो यहाँ आप मैप में देखिए, यह है ओडिशा और ओडिशा में यहाँ समुद्री तट पर एक व्हीलर द्वीप स्थित है जिसका नाम बदलकर अब्दुल कलाम द्वीप कर दिया गया है। और ओडिशा का गठन 1 अप्रैल 1936 को किया गया और इसलिए हर साल 1 अप्रैल को उत्कल दिवस के रूप में मनाया जाता है। और ओडिशा की कैपिटल का नाम है भुवनेश्वर। ओडिशा के वर्तमान राज्यपाल है गणेशी लाल और ओडिशा के मुख्यमंत्री है नवीन पटनायक। और ओडिशा का लोक नृत्य है ओडिसी और ओडिशा में जिलों की संख्या है 20। और ओडिशा की हाईकोर्ट किस शहर में स्थित है? कटक शहर में स्थित है। तो आपको ओडिशा से जुड़े इतने फैक्ट याद रखने हैं और इसी तरह हर क्वेश्चन से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपके सामने रखूंगा। और हमारा यह तरीका आपको अच्छा लगता है तो लाइक करना मत भूलिएगा। दूसरा क्वेश्चन, हाल ही में भारत ने ऊर्जा सहयोग पर किस देश के साथ समझौता किया है? तो भारत ने ऊर्जा के मामले में हाल ही में डेनमार्क देश के साथ समझौता किया है, लेकिन भारत के किस मंत्रालय और डेनमार्क के किस मंत्रालय के बीच यह समझौता हुआ? तो याद रखो, भारत के ऊर्जा मंत्रालय और डेनमार्क के ऊर्जा, उपयोगिता और जलवायु मंत्रालय ने ऊर्जा सहयोग पर समझौते ज्ञापन पर हाल ही में हस्ताक्षर किए हैं। और इस समझौते के तहत दोनों देश दीर्घकालिक ऊर्जा योजना, अपतटीय पवन, ग्रिड कोड के समेकन, बिजली संयंत्रों को प्रोत्साहित करने, बिजली खरीद समझौते में लचीलापन बढ़ाने जैसे क्षेत्रों में सहयोग करने पर हाल ही में सहमत हुए हैं। और जब डेनमार्क ने यह कदम उठाया है तो इसके पीछे की वजह क्या माना जा रहा है? तो अप्रैल 2020 में अमेरिका ने ग्रीनलैंड को वित्तीय सहायता की पेशकश की, जिससे डेनमार्क काफी नाराज हुआ था। और ग्रीनलैंड एक स्वायत्त द्वीप है जो डेनमार्क के क्षेत्र के अंतर्गत आता है और इसीलिए ऐसा माना जा रहा है कि डेनमार्क ने यह कदम उठाया है। तो पहले तो यहां आप मैप में देखिए, यह है डेनमार्क देश, जिसके अगल-बगल में नॉर्वे, स्वीडन और जर्मनी जैसे देश स्थित है। और डेनमार्क की कैपिटल का नाम क्या है? कोपनहेगन। डेनमार्क के वर्तमान प्रधानमंत्री कौन है? तो यहां आप इमेज में देख सकते हैं मेटे फ्रेडेरिक्सेन, जो डेनमार्क की वर्तमान प्राइम मिनिस्टर है। और डेनमार्क की रानी कौन है? मार्ग्रेथा सेकेंड, जो यहां आप इमेज में देख सकते हैं। और डेनमार्क की करेंसी है डेनिश क्रोन। तीसरा क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा भारत स्टेज उत्सर्जन मानक देश में कभी भी लागू नहीं हुआ है? तो भारत स्टेज उत्सर्जन मानक यानी कि बी एस फाइव भारत देश में कभी भी लागू नहीं हुआ है, क्योंकि पहले चल रहा था बी एस फोर और अब हमने सीधे बी एस सिक्स को स्वीकार कर लिया है। यानी कि हमने बी एस फाइव मानक भारत देश में कभी भी लागू नहीं हुआ है। तो पहले तो हम जान ले कि भारत स्टेज उत्सर्जन मानक है क्या। यह भारत सरकार द्वारा स्थापित किया गया उत्सर्जन मानक है। यह यूरोपियन रेगुलेशन पर आधारित है और इसका उद्देश्य वाहनों द्वारा उत्सर्जित किए जाने वाले प्रदूषण को नियंत्रित करना है और देश में नए वाहनों का निर्माण इन मानकों के आधार पर ही किया जाता है। यानी कि भारत देश में अब बी एस सिक्स लागू हो गया है, तो सभी जो वाहन है इसके इंजन भी बी एस सिक्स मानक के अनुकूल ही होंगे। और भारत स्टेज के मानक देश में पहली बार कब शुरू किए गए थे? तो भारत में वर्ष 2000 में पहली बार यह बी एस मानक लागू किए गए और अक्टूबर 2010 में बी एस थ्री मानक पूरे देश में लागू किया गया। तो अप्रैल 2017 से पूरे देश में बी एस फोर पूरे देश में लागू किया गया। लेकिन भारत सरकार की योजना है कि अप्रैल 2020 से बी एस सिक्स मानक पूरे भारत देश में लागू करेंगे और इसीलिए यह क्वेश्चन सुर्खियों में है। तो आपको याद रखना है कि बी एस थ्री दो हज़ार दस, बी एस फोर दो हज़ार सत्रह और 2020 में बी एस सिक्स। तो 8 जून 2020 को सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने बी एस सिक्स वाहनों के नंबर प्लेट स्टिकर के लिए अलग कलर बैंड जारी किए, जैसा कि पेट्रोल ईंधन वाहनों के स्टिकर में नारंगी रंग होना चाहिए और डीजल ईंधन वाहनों के स्टिकर में नीला रंग होना चाहिए। तो इसीलिए यह सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने यह हाल ही में डिसीजन लिया है। चौथा क्वेश्चन, रामनाथ कोविंद ने किसको जम्मू और कश्मीर उच्च न्यायालय का नया न्यायाधीश नियुक्त किया है? तो हमारे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने जावेद इकबाल वानी को जम्मू और कश्मीर की हाई कोर्ट का न्यायाधीश नियुक्त किया है। और यहाँ आप इमेज में देख सकते हैं जावेद इकबाल वानी। तो यह व्यक्ति है कौन? एक वरिष्ठ कश्मीरी वकील है और इससे पहले वे 2019 में लगभग 11 महीनों तक जम्मू और कश्मीर उच्च न्यायालय के अतिरिक्त महाधिवक्ता यानी कि एडवोकेट जनरल के रूप में भी काम कर चुके हैं और वो अब बन गए हैं high court of Jammu Kashmir के जस्टिस। तो यहाँ हम बात करते हैं इसी व्यक्ति के बारे में। तो जावेद इकबाल वानी की नियुक्ति की सिफारिश किसने की थी, वो भी एक क्वेश्चन बनता है। तो भारत के मुख्य न्यायाधीश शरद अरविंद बोबडे, जो यहाँ आप इमेज में देख सकते हैं, शरद अरविंद बोबडे की अध्यक्षता में सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने यह सिफारिश की थी। और आप सबको पता है कि कॉलेजियम मेथड के अनुसार ही हाई कोर्ट के न्यायाधीश की नियुक्ति की जाती है और उनकी नियुक्ति के साथ अब हाई कोर्ट में जजों की कुल संख्या 17 के मुकाबले बढ़कर 13 हो जाएगी। और इसीलिए आपको यह जम्मू कश्मीर के बारे में याद रखना है। और यहाँ जब बात करते हैं जम्मू कश्मीर की, तो इनसे जुड़े हुए कुछ फैक्ट करंट अफेयर में थे, जैसा कि जम्मू नगर निगम ने सिटी चौक का नाम बदलकर भारत माता चौक और सर्कुलर रोड चौक का नाम बदलकर अटल जी चौक कर दिया है। और इसीलिए यह चौक के जो नाम में बदलाव किया गया है, यह बात भी आप याद रख लीजिए। और इस चौक पर हर साल यहाँ के लोगों द्वारा गणतंत्र और स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर तिरंगा फहराया जाता है। तो बात करते हैं जम्मू कश्मीर की। तो यहाँ आप देख सकते हैं हमारा नया केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर, जिसके वर्तमान लेफ्टिनेंट गवर्नर है गिरीश चंद्र मुर्मू। तो इनसे जुड़ा हुआ एक और क्वेश्चन करंट अफेयर में था कि निम्न में से किसके लिए राष्ट्रीय हरित कर योजना दोबारा शुरू की गई है। जम्मू कश्मीर के लिए यह राष्ट्रीय हरित कर योजना दोबारा शुरू की गई है। पांचवा क्वेश्चन, हाल ही में पहला इंटरनेट नियंत्रित रोबोट किसने बनाया? तो यहाँ आप इमेज में देख सकते हैं इंटरनेट नियंत्रित पहला रोबोट हाल ही में प्रतीक तिरोडकर ने बनाया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी प्रतीक तिरोडकर। लेकिन प्रतीक तिरोडकर कौन है? तो याद रखो महाराष्ट्र में ठाणे के एक इंजीनियर है यह प्रतीक तिरोडकर। और Pratik Tirodkar startup PNT solution Dombivli Mumbai के संस्थापक भी है। तो उन्होंने इस रोबोट को क्या नाम दिया है? तो याद रखो कोरोबोट। क्या नाम दिया है? कोरोबोट इस रोबोट को नाम दिया गया है। और इसे किस अस्पताल में सफलतापूर्वक स्थापित किया गया है वो भी एक क्वेश्चन बनता है। तो मुंबई के होली क्रॉस अस्पताल में इस कोरोबोट को स्थापित किया गया है। कोरोबोट में क्या खास बात है? तो कोविड 19 रोगियों का इलाज करने वाले अस्पतालों की जरूरतों को पूरा करने के लिए पहला इंटरनेट नियंत्रित रोबोट है, यानी कि इंटरनेट कंट्रोल्ड रोबोट है, जिसको बनाया है प्रतीक तिरोडकर ने। नाम मत भूलिएगा इस व्यक्ति का। छठा क्वेश्चन, हाल ही में अनिल वल्लूरी को भारत में किसके वरिष्ठ निदेशक के पद पर नियुक्त किया गया है? यहाँ आप इमेज में देख सकते हैं अनिल वल्लूरी, वो अब भारत देश में गूगल क्लाउड के नए वरिष्ठ निदेशक बन गए हैं। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है गूगल क्लाउड। तो इनसे जुड़ा हुआ एक और क्वेश्चन बन सकता है कि गूगल क्लाउड में शामिल होने से पहले अनिल वल्लूरी कहां पर कार्यरत थे? तो नेट ऐप में भारत और सार्क ऑपरेशन के अध्यक्ष के पद पर वो पहले कार्यरत थे। और अनिल वल्लूरी को हाईटेक उद्योग में सेल्स और मार्केटिंग का 30 से अधिक वर्षों का अनुभव है और वो अब बन गए हैं गूगल क्लाउड में हमारे भारत इंडिया में वरिष्ठ निदेशक। तो इनसे जुड़ा हुआ एक और क्वेश्चन कुछ दिन पहले ही करंट अफेयर में था कि गूगल क्लाउड इंडिया के प्रबंध निदेशक कौन है? तो यहाँ आप इमेज में देख सकते हैं करण बाजवा, वो हमारे भारत में गूगल क्लाउड के प्रबंध निदेशक है। तो बात करते हैं गूगल क्लाउड की। गूगल क्लाउड इसके स्वामित्व है गूगल, यानी कि गूगल ही गूगल क्लाउड का मालिक है और इसकी शुरुआत 7 अप्रैल 2008 में की गई थी। लेकिन यह गूगल क्लाउड है क्या? तो याद रखो आप अपने लैपटॉप, मोबाइल फोन या टैबलेट का इस्तेमाल करके कहीं से भी अपने काम के लिए जरूरी जानकारी ढूंढने के लिए गूगल क्लाउड सर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ हम बात करते हैं गूगल क्लाउड की, तो यह फैक्ट भी आप याद रख लीजिए। सातवां क्वेश्चन, हाल ही में एनसीईआरटी ने रोटरी इंडिया ह्यूमैनिटी फाउंडेशन के साथ किस उद्देश्य से एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो हमारी एनसीईआरटी ने रोटरी इंडिया ह्यूमैनिटी फाउंडेशन के साथ ई शिक्षण सामग्री के लिए एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ई शिक्षण सामग्री के लिए। तो आप सबको पता है कि कोविड 19 के कारण अब बच्चे स्कूल नहीं जा रहे हैं और इसीलिए एनसीईआरटी ने यह कदम उठाया है। तो एनसीईआरटी का पूरा नाम क्या होता है? National Council of Educational Research and Training, Hindi में कहे तो राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद। और एनसीईआरटी के सभी टीवी चैनलों पर कक्षा एक से लेकर बारह तक के लिए प्रसारित होने वाली ई शिक्षण सामग्री के लिए यह समझौते ज्ञापन पर एक डिजिटल हस्ताक्षर किए गए हैं और इसीलिए एनसीईआरटी करंट अफेयर में है। और यह मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के तहत रोटरी इंटरनेशनल विद्यादान 2.0 के अंतर्गत कक्षा एक से बारह के सभी विषयों के लिए एनसीईआरटी को हिंदी भाषा में ई कंटेंट उपलब्ध कराएगा। और एनसीईआरटी के वर्तमान निदेशक कौन है? तो यहाँ आप इमेज में देख सकते हैं ऋषिकेश सेनापति एनसीईआरटी के निदेशक है। और हमारे केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री कौन है? रमेश पोखरियाल निशंक। और हमारे एमएचआरडी के अंतर्गत ही एनसीईआरटी कार्य करता है। आठवां question, S and P global rating agency ने वित्त वर्ष 2020-21 में भारतीय अर्थव्यवस्था में कितने प्रतिशत तक की गिरावट का अनुमान लगाया है? तो एस एंड पी एक ग्लोबल रेटिंग एजेंसी है और उन्होंने वर्ष 2020-21 के लिए एक अंदाजा लगाया है कि भारत की जो विकास दर है वो 5% तक गिर सकती है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी 5%। तो देखो S and P global ratings ने उभरती अर्थव्यवस्थाओं पर अपनी report financial condition reflect optimism lockdown fetching emerges जारी की है। और, और इस रिपोर्ट में रेटिंग एजेंसी ने वित्त वर्ष 2020-21 में भारतीय अर्थव्यवस्था में 5% तक की गिरावट का अनुमान लगाया है। और इसी के साथ S and P global ratings ने अगले दो साल में भारत की विकास दर क्या रह सकती है वो भी अनुमान लगाया है। तो देखो इसके अलावा S and P global ratings ने वित्त वर्ष 2021-22 में भारत की विकास दर उलटकर 8.5% तक रहने की संभावना जताई है। साथ ही वित्त वर्ष 2022-23 में भारत की विकास दर 6.5% रहने का अनुमान लगाया है।
S and P global rating agency ने। नौवां क्वेश्चन, निम्न में से किस राज्य में गैस रिसाव से नदी डॉल्फिन तथा अनेक प्रकार की मछलियों की मृत्यु हो गई? तो यह हादसा हाल ही में हुआ है असम राज्य में और इसका मुख्य कारण है गैस रिसाव और गैस रिसाव के कारण नदी डॉल्फिन की मौत हो गई है। और यहाँ जब यह बात करते हैं असम की, तो असम में गैस रिसाव की दुर्घटना कहां पर हुई वो भी एक क्वेश्चन बन सकता है। तो यह गैस रिसाव की दुर्घटना असम के तिनसुकिया जिले में ऑयल इंडिया लिमिटेड के बागान गैस कुएं में हुई और कुएं में गैस के दबाव को यदि समय पर रहते हुए नियंत्रित नहीं किया गया तो कुएं में अचानक आघात से विस्फोट हो सकता है और इसीलिए यहां बड़ी दुर्घटना भी आकार ले सकती है। और हमारे एनडीआरएफ टीम ने यहां पूरा प्रयत्न किया, लेकिन इसको हम काबू में नहीं ले सके। तो गैर रिसाव को रोकने के लिए सिंगापुर के एक फर्म को भी बुलाया गया और गैस रिसाव का प्रभाव कितना खतरनाक था कि लगभग 2500 से 3000 लोगों की निकासी करके राहत शिविरों में भेजा गया है, क्योंकि यहाँ बड़ा एक हादसा भी हो सकता है। और नदी डॉल्फिन तथा अनेक प्रकार की मछलियों की मृत्यु हो गई। स्थानीय लोगों ने आंखों में जलन, सिर दर्द आदि जैसे लक्षणों की भी शिकायत की है और इसी बात को लेकर असम सुर्खियों में था। तो यहाँ आप मैप में देखिए, यह पूर्वोत्तर में स्थित है असम। असम की कैपिटल का नाम है दिसपुर, लेकिन असम का सबसे बड़ा शहर है गुवाहाटी और गुवाहाटी में ही असम का उच्च न्यायालय स्थित है। और असम के वर्तमान राज्यपाल कौन है? जगदीश मुखी। असम के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? सर्बानंद सोनोवाल। और असम में तीन नेशनल पार्क है। एक है काजीरंगा नेशनल पार्क जो एक शिंगी गेंडे के लिए विख्यात है, और दूसरा है मानस नेशनल पार्क, वो भी असम में स्थित है, और तीसरा है औरंग राष्ट्रीय उद्यान। तो यह तीनों असम में स्थित है। इतनी बात आपको याद रखनी है। दसवां क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा द्वीप भारत में पांचवें सबसे बड़े निवेशक के रूप में उभरा है? तो कैमेन नामक एक द्वीप है, वो भारत देश में पांचवें सबसे बड़े निवेशक के रूप में उभरा है। और यहाँ आप इमेज में देख सकते हैं यह खूबसूरत कैमेन द्वीप। तो याद रखो, department of promotion of industries and internal trade के अनुसार कैमेन द्वीप भारत में पांचवें सबसे बड़े निवेशक के रूप में उभरा है। और इस द्वीप से प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट वर्ष 2019-20 में तीन गुना से बढ़कर 3.7 बिलियन डॉलर हो गया है और इसीलिए यह कैमेन द्वीप सुर्खियों में है।
तो कैमेन द्वीप के बारे में भी हम कुछ जान ले। कैमेन द्वीप पश्चिम कैरेबियन सागर में एक स्वायत्त ब्रिटिश प्रवासी क्षेत्र है। दो वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैले इस द्वीप में ग्रैंड कैमेन, कैमेन ब्राक और लिटिल कैमेन नामक तीन द्वीप शामिल है। और इसका सबसे बड़ा शहर यानी कि राजधानी शहर का नाम है जॉर्ज टाउन, और इसीलिए कैमेन द्वीप के बारे में यह बात आप याद रख लीजिए। ग्यारहवां क्वेश्चन, विश्व दृष्टिदान दिवस कब मनाया गया? हर साल वर्ल्ड आई डोनेशन डे मनाया जाता है 10 जून को, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है option B 10 June world eye donation day. तो विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार कॉर्नियो की बीमारियां, मोतियाबिंद और ग्लूकोमा के बाद होने वाली दृष्टि हानि और अंधापन के प्रमुख कारणों में से एक है, और इसीलिए अंधापन के बाद इसी व्यक्तियों को हेल्प करने के लिए यह विश्व नेत्रदान दिवस मनाया जाता है। तो याद रखो, विश्व दृष्टिदान दिवस का उद्देश्य क्या है? नेत्रदान के महत्व के बारे में व्यापक पैमाने पर जन जागरूकता पैदा करना यह इंटरनेशनल आई डोनेशन डे मनाने का उद्देश्य है। और नेत्रदान की महत्ता को समझते हुए 10 जून को अंतर्राष्ट्रीय दृष्टिदान दिवस मनाया जाता है, और इसीलिए आपको याद रखना है 10 जून विश्व दृष्टिदान दिवस। बारहवां क्वेश्चन, विश्व बैंक ने किस राज्य की सरकार को 1950 करोड़ रुपए का ऋण प्रदान किया है? तो हाल ही में दी वर्ल्ड बैंक ने पश्चिम बंगाल की सरकार को 1950 करोड़ रुपए का ऋण प्रदान किया है। तो इनसे जुड़ा हुआ एक और क्वेश्चन बनता है कि विश्व बैंक द्वारा किस उद्देश्य से पश्चिम बंगाल को ऋण प्रदान किया गया है? कोविड 19 स्थिति से निपटने और विकासात्मक कार्यों के लिए 850 करोड़ रुपए विभिन्न सामाजिक कल्याण योजनाओं पर खर्च किए जाएंगे और शेष 1100 करोड़ रुपए औद्योगिक अवसंरचना तैयार करने के लिए खर्च किए जाएंगे। और इसीलिए हाल ही में वर्ल्ड बैंक और पश्चिम बंगाल सुर्खियों में है। तो पहले तो यहाँ आप मैप में देखिए, यह है पश्चिम बंगाल जो बांग्लादेश से बिल्कुल ही सटा हुआ है और पश्चिम बंगाल की कैपिटल का नाम है कोलकाता। पश्चिम बंगाल के वर्तमान राज्यपाल है जगदीप धनखड़ और पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री कौन है? ममता बनर्जी। और दुर्गा पूजा यहाँ अति उत्साह तथा व्यापक जन भागीदारी के साथ मनाई जाती है और इसीलिए आपको याद रखना है कि दुर्गा पूजा किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? पश्चिम बंगाल का। और जब पश्चिम बंगाल को ऋण प्रदान किया है विश्व बैंक ने, तो विश्व बैंक में कुल सदस्यों की संख्या कितनी है? एक और विश्व बैंक का उद्देश्य क्या है? सदस्य राष्ट्रों को पुनर्निर्माण और विकास के कार्यों में आर्थिक सहायता देना। और विश्व बैंक का हेडक्वार्टर अमेरिका के वॉशिंगटन डीसी में स्थित है। और विश्व बैंक की स्थापना जुलाई 1944 में हुई। विश्व बैंक के वर्तमान अध्यक्ष है डेविड मालपास। और विश्व बैंक की वर्तमान एमडी एंड सीएफओ कौन है? अंशुला कांत, जो यहाँ आप देख सकते हैं अंशुला कांत जो भारतीय मूल की है और वो विश्व बैंक के एमडी एंड सीएफओ है। और विश्व बैंक किस सिद्धांत पर कार्य करता है? Working for a world free of poverty, यानी कि विश्व को गरीबी से मुक्त करने हेतु विश्व बैंक कार्य करता है। तेरहवा क्वेश्चन, हाल ही में विश्व प्रत्ययन दिवस कब मनाया गया? हर साल वर्ल्ड एक्रीडिटेशन डे मनाया जाता है 9 जून को, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए 9 जून विश्व प्रत्ययन दिवस। इंग्लिश में कहे तो वर्ल्ड एक्रीडिटेशन डे, हिंदी में विश्व प्रत्ययन दिवस। तो यह दिवस मनाने का उद्देश्य क्या है? व्यापार और अर्थव्यवस्था में मान्यता की भूमिका को उजागर करना और बढ़ावा देना यह दिवस मनाने का उद्देश्य है। और कब मनाया जाता है? 9 जून को हर साल। लेकिन इस साल की थीम क्या रखी गई है वो भी एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, तो याद रखो अंतरराष्ट्रीय प्रत्ययन फोरम यानी कि इंटरनेशनल एक्रेडिटेशन फोरम और अंतरराष्ट्रीय प्रयोगशाला प्रत्ययन सहयोग, शॉर्ट में बोले तो ILAC ने वर्ल्ड एक्रीडिटेशन डे 2020 के लिए थीम तय की है और इस थीम को यहां आप पढ़ सकते हैं, एक्रीडिटेशन इंप्रूविंग फूड सेफ्टी, जो 2020 के यह दिवस की थीम है। और यहां जब बात करते हैं इंपॉर्टेंट डे की, तो हमने जून महीने में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट डे मनाए, यहां हम एक बार फिर से इसे सीक्वेंस में याद कर लेते हैं। तो 1 जून को विश्व दुग्ध दिवस यानी कि वर्ल्ड मिल्क डे मनाया गया और 1 जून को ही माता पिता दिवस यानी कि पेरेंट्स डे मनाया गया। और उसके बाद आया 2 जून। 2 जून को तेलंगाना राज्य का स्थापना दिवस मनाया गया और उसके बाद 3 जून को विश्व साइकिल दिवस यानी कि वर्ल्ड बाइसिकल डे मनाया गया। और 4 जून को बाल यातना एवं अवैध तस्करी के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। और उसके बाद आया 5 जून। 5 जून को हमने वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे यानी कि विश्व पर्यावरण दिवस मनाया। 6 जून को संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा रूसी भाषा दिवस मनाया गया। उसके बाद 7 जून को विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस मनाया गया।
8 जून को विश्व महासागर दिवस मनाया गया और 8 जून को ही विश्व ब्रेन ट्यूमर दिवस मनाया गया। उसके बाद आया 9 जून। 9 जून को हमने विश्व प्रत्ययन दिवस मनाया, जिसकी मैंने आपको हाल ही में बात की। और 10 जून को विश्व दृष्टिदान दिवस मनाया गया और इस क्वेश्चन के बारे में भी हमने इस वीडियो में ही चर्चा की। तो यह थे अब तक के जून के महत्वपूर्ण दिवस। और अब बात करते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चन की। तो लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में साल भर 60 कैंपेन का आरंभ किसने किया है? तो यहां आप देख सकते हैं 13 साल की इस लड़की जिसका नाम है रिद्धिमा पांडे, और उन्होंने हाल ही में लॉकडाउन के 60वें दिन पर यह साल भर 60 कैंपेन का शुभारंभ किया। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए रिद्धिमा पांडे, जो एक क्लाइमेट एक्टिविस्ट है। और इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया है विकास कुमार जल गोविंद चाक ने। और वनकर नितिन कुमार जो अहमदाबाद से है, शैलेश कुमार तबियाड़ गुजरात से, सौंदरवा अशोक जूनागढ़ से, हेतल टाक, उन्होंने भी इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया है। हमारे और भी सब्सक्राइबर फ्रेंड है जिन्होंने इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया है, वो है श्री भगवान राय, आद्या पटेल सुरेंद्रनगर से, चुडासमा मोहन जूनागढ़ के कुक्कसवाड़ा से और प्रियंक चौधरी वो सूरत से है। उन्होंने इस क्वेश्चन के बारे में पूरे सेंटेंस में आंसर लिखा। और डाभी हार्दिक, उन्होंने भी इस क्वेश्चन के बारे में डिटेल में लिखा है। और इस क्वेश्चन का सही आंसर देने के लिए सभी दोस्तों को बहुत बहुत धन्यवाद। और आज के वीडियो का क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर। हाल ही में सुर्खियों में रहा Aryabhatta research institute of observation science कहां स्थित है? यहाँ चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है और उसी का आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। तो दोस्तों 9 जून का करंट अफेयर का वीडियो आपने ध्यान से देखा है तो आंसर तो पता ही होगा, तो आंसर देना मत भूलिएगा। और आज का वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा तो आपके दोस्तों को फेसबुक, व्हाट्सएप और टेलीग्राम के जरिए इस वीडियो की लिंक शेयर करना मत भूलिएगा। कल फिर मिलेंगे नए करंट अफेयर के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।